Hello friends, welcome to all of you. G1 Education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है और हम डिस्कस कर रहे थे NORCET 2021 के रिगार्डेड आंसर की के बारे में, जिससे रिगार्डेड कुछ क्वेश्चंस हैं हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और उनके आंसर आपको बता चुके हैं। और उम्मीद है वो सेशन आपने देख लिया होगा, वो वीडियो आपने देख ली होगी। नहीं देखी हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या ऊपर आई बटन पे आपको मिल जाएगी, तो उसको जरूर देखें क्योंकि उसके अंदर काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं। रिमेनिंग पोर्शन को हम इस क्लास के अंदर, इस वीडियो के अंदर, इस सेशन के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक ये पहुँच सके। और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं उसी इसी तरीके से आप कंटिन्यूसली सेशन लेना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कीजिएगा ताकि इसी तरीके से कंटिन्यू सेशन आपको मिलते रहे। चलिए बढ़ते हैं और NORCET 2021 के रिगार्डेड हम आंसर की देख रहे थे, जिसके अंदर कुछ क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए थे। रिमेनिंग पोर्शन को हम कंप्लीटली इस सेशन के अंदर देखने वाले हैं। तो रिमेनिंग जितने भी क्वेश्चंस थे, और अभी भी आप सबसे कहना चाहूँगा जिसने भी एग्जाम लिया है, जिसने भी एग्जाम दिया था, चाहे वो फर्स्ट शिफ्ट का हो चाहे सेकंड शिफ्ट का हो, अगर आपको क्वेश्चंस याद हैं तो सारे क्वेश्चंस आप कमेंट सेक्शन में पुट कर सकते हैं या मेरी इंस्टाग्राम आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहां से आप जाकर उसको पुट कर सकते हैं ताकि उनके भी क्वेश्चन के आंसर आपको बताए जा सके। चलिए बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया था आयरन और फोलिक एसिड के रिगार्डेड जो डोज होती है एक प्रेगनेंसी लेडी के अंदर, एक प्रेग्नेंट लेडी के अंदर, उसके बारे में। लास्टली क्वेश्चन हमने देख लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, ऐसा क्वेश्चन आया था कि आपसे जो जीसीएस स्केल होता है, जो ग्लासगो कोमा स्केल होता है, ग्लासगो कोमा स्केल होता है, उसका मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर आपसे पूछा था। क्या पूछा था? मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर आपसे पूछा था जीसीएस स्केल में, यानी ग्लासगो कोमा स्केल के अंदर। तो उसके अंदर मिनिमम और मैक्सिमम जो स्कोर होता है वो थ्री टू फिफ्टीन होता है, यानी तीन तो जो तीन स्कोर होता है, यानी थ्री स्कोर होता है वो मिनिमम स्कोर होता है और मैक्सिमम स्कोर होता है फिफ्टीन, यानी तीन तो क्या होता है मिनिमम होता है, तीन क्या होता है मिनिमम होता है, और फिफ्टीन क्या होता है मैक्सिमम होता है। तो ये क्वेश्चन तो आपका बिल्कुल सही रहा होगा, ऐसी उम्मीद करते हैं, क्योंकि बिल्कुल लूज क्वेश्चन है, बिल्कुल वन लाइनर और मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है। तो सारे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हम सोल्व कर रहे हैं और उम्मीद है ये सारे क्वेश्चन आपको सही निकलेंगे। तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, मैक्सिमम और minimum score in GCS scale यानी ग्लासगो कोमा स्केल। उम्मीद है आप सबको पता है, जो कि अनकॉन्शियस पेशेंट को असेसमेंट के लिए किया जाता है, आप सबको पता होगा उसके रिगार्ड। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी अच्छा था, जो कि फार्मेकोलॉजी से क्वेश्चन था। फार्मेकोलॉजी से क्वेश्चन था और सिंपल सा आप सबको याद होगा, साइड इफेक्ट यहाँ पर पूछा था, साइड इफेक्ट ऑफ क्लोरामफेनिकोल, जो क्लोरामफेनिकोल होता है उसका साइड इफेक्ट आपसे पूछा था और उम्मीद है आपका हंड्रेड परसेंट सही होगा, लेकिन कंफ्यूज हो गए होंगे, काफी सारे कैंडिडेट कंफ्यूज हो गए होंगे कि क्लोरामफेनिकोल जहां पर आता है, हमने पढ़ा था सर कि ग्रे बेबी सिंड्रोम होता है, ग्रे बेबी सिंड्रोम होता है, लेकिन काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि इसका ऑप्शन में नहीं था और अगर प्रायोरिटी भी अपन देखें तो इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए था बोन मेरो सप्रेशन।
बोन मेरो सप्रेशन बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका होना चाहिए था। तो याद रखें सबसे बेस्ट और सबसे सम, एक सबसे डेंजरस जो साइन होता है यानी साइड इफेक्ट होता है वो बोन मेरो सप्रेशन होता है। ध्यान रहे अडल्ट की आपसे पूछा था, आई थिंक अडल्ट की आपसे पूछा था, तो बोन मेरो सप्रेशन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देन अगर अपन चिल्ड्रन की बात करें तो उसके अंदर ग्रे बेबी सिंड्रोम होता है, याद रखें ग्रे बेबी सिंड्रोम होता है। लेकिन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर था bone marrow suppression. I think आपको याद होगा और आई थिंक आप सही कर कर आए होंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उम्मीद है कि क्वेश्चन भी आपका सही निकला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन आप कर रहे हैं तो उसके अंदर आपकी कैनुला की साइज क्या होगी। देखिए आईवी कैनुला से रिगार्डेड ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है जिससे क्वेश्चन नहीं आता है, और स्पेशली नॉर्सेट या एम्स की अपन बात करें तो एम्स के अंदर कोई भी ईयर का पेपर उठा के देख लीजिएगा, केनुला साइज से लेकर या केनुला से रिगार्डेड, आईवी केनुला से रिगार्डेड और आईवी इन्फ्यूजन से रिगार्डेड चार से पांच क्वेश्चन कंटिन्यूअसली देखने को मिलते हैं। तो इसको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक को जरूर पढ़कर जाए और उम्मीद है ये क्वेश्चन आपका सही होगा। तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए जो केनुला साइज यूज की जाती है वो होती है 16 गोज की। कितनी? 16 गोज की। और आई थिंक आप सबको याद होगा ग्रे कलर का केनुला होता है, आई आई थिंक आपको याद होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यहां तक आप सबका सही होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था maximum time of hand washing. देखिए हैंड वॉशिंग पावरफुल प्रोसीजर है, आप सबको पता है। नर्सिंग में एंट्री से लेकर एग्जिट कहीं भी जाओ आप, और अभी नो कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो पावरफुल एक्शन है आपका हैंड वॉशिंग। तो इससे रिगार्डेड आपसे टाइमिंग पूछा था कि मैक्सिमम टाइमिंग क्या होता है हैंड वॉशिंग का। अब वो कंफ्यूज हो रहे हैं काफ़ी सारे कैंडिडेट की मैक्सिमम टाइमिंग तो पूछा था लेकिन किसका पूछा था ये कंफ्यूज हो रहे हैं। क्या मेडिकल हैंड वॉशिंग का पूछा था, क्या सर्जिकल हैंड वॉशिंग का पूछा था, या फिर हैंड सैनिटाइजर का पूछा था। कंफ्यूज हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा अगर मेडिकल से क्वेश्चन था, मेडिकल हैंड वॉशिंग से क्वेश्चन था तो आपका राइट आंसर होगा 40 टू 60 सेकेंड, यानी अप्रोक्सीमेटली वन मिनट तक हैंड वॉशिंग करते हैं। उसके अलावा अगर सर्जिकल हैंड वॉशिंग की बात की जा रही थी तो थ्री टू फाइव मिनट्स बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन क्या था, किस तरीके से क्वेश्चन पूछा था, आई थिंक कंफर्म नहीं हो पाया है। फिर भी अगर आपने एग्जाम दिया है और आपको क्वेश्चन याद है जो जरूर पुट करे ताकि मैं आपको बता सकूं कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। फिर भी अगर ऑप्शन में ये था, मेडिकल से रिगार्डेड था, और अगर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं था तो four to forty to sixty second बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगर सर्जिकल से रिगार्डेड था तो three to five minute हाँ, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगर हैंड सैनिटाइजर से रिगार्डेड क्वेश्चन था, अगर हैंड सैनिटाइजर से रिगार्डेड क्वेश्चन था तो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड। क्या होगा? ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है आपका सही होगा जो भी क्वेश्चन था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था चैडविक साइन, जिसका आपको इमेज शो किया था। चैडविक साइन आपसे पूछा था जिसका आपको इमेज दिया था और इमेज से आपको आइडेंटिफाई करना था कि कौन सा साइन है, कौन सा साइन आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा है। तो चैडविक साइन था और चैडविक साइन क्या होता है? ब्लूइश डिसकलरेशन ऑफ वेजाइना और सर्विक्स। वेजाइना का ब्लूइश डिसकलरेशन हो जाना क्या होता है? आपका चैडविक साइन होता है। प्रेगनेंसी स्टेट के अंदर काफी सारे अलग-अलग साइन देखने को मिलते हैं। और लास्टली मैंने आपसे कहा था कि प्रेगनेंसी के अंदर नॉर्मल और एबनॉर्मल दोनों कंडीशन से आपको हंड्रेड हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चंस देखने को मिलेगा, इसीलिए देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए ताकि सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए, सभी तक ये क्वेश्चन पहुंच जाए, सभी तक ये आंसर पहुंच जाए, ताकि सभी अपना अपना एक तरीके से इवैल्यूएशन कर सके। काफ़ी सारे कैंडिडेट का जैसे ही एग्जाम हुआ और मैंने जो फर्स्ट आंसर की डाली थी, एक वीडियो डाली थी मैंने एक मिनट डेढ़ मिनट की, उसके अंदर मुझे कमेंट्स ये आए कि सर आप cut off बताइए, सर आप cut off बताइए। तो फ्रेंड्स अभी क्वेश्चन के आंसर मिला लीजिएगा, cut off आपको बता दी जाएगी और एग्जैक्ट cut off कोई नहीं बता सकता। ये भी मैं आपसे कह दूँ, aiims की एग्जैक्ट cut off कोई नहीं बता सकता, क्योंकि यहाँ पर एट्टी ट्वेंटी रेशियो भी है और काफ़ी सारे अलग अलग रूल्स हैं और एग्जैक्ट तो aiims ही बता पाएगा, लेकिन फिर भी एक एक्सपेक्टेड और सटीक cut off तक हम पहुंचेंगे। उसके लिए मैं बहुत ही जल्द आपको पोल सिस्टम लगा दूंगा अपने कम्युनिटी सेक्शन में, और एक या दो दिन के अंदर या कल तक हो सकता है, कल तक एनालिसिस होने के बाद आपको एक एक्सपेक्टेड cut off तक बताया जा सके, यानी एक्सपेक्टेड cut off आपको बताई जा सके। बाकी ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, ज़्यादा सिंपल पेपर था नहीं, ज़्यादा हार्ड पेपर था नहीं, एक मॉडरेट टाइम में ये पेपर था। काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे कि काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर cut off जाएगी क्योंकि पेपर बहुत लूज था। अरे पेपर लूज था तो तेरे कितने परसेंट बने, तेरे कितने क्वेश्चन आए, तेरे कितने सही निकले, क्योंकि इसके अंदर ऐसा क्वेश्चन पेपर था कि इसके अंदर ऑलमोस्ट नेगेटिव सबके होगी, ऐसा कोई भी कैंडिडेट नहीं होगा जिसके नेगेटिव नहीं होगी, ऑलमोस्ट सबके नेगेटिव होगी। और क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन थे तो कि कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चन थे, तो परेशान नहीं होगा, ज़्यादा cut off इसके अंदर रहने वाली नहीं है, जो रहती है उसी के अराउंड ये रहेगी, फिर भी आपको बता दी जाएगी क्या cut off रहेगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था एक नियोनेटल सीपीआर, एक नियोनेट के अंदर अपन रिसक्सिटेशन कर रहे हैं तो उसके अंदर आप कंप्रेशन वेंटिलेशन रेशियो आपसे पूछा था। नियोनेटल के अंदर या नियोनेट के अंदर सीपीआर आप कर रहे हैं तो उसके अंदर कंप्रेशन और वेंटिलेशन रेशियो पूछा था, जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है थ्री रेशियो वन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कितना? थ्री रेशियो वन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिसने भी एग्जाम दिया है और अगर ये गलत किया है क्वेश्चन तो फिर क्या कहें उसके लिए, क्योंकि मैंने कहा था कि जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है उनसे 100% क्वेश्चन आएगा। और स्पेशली सीपीआर की मैंने कहा था कि सीपीआर को आप पढ़कर जाए, दो क्वेश्चन एटलीस्ट दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और एक्चुअली में देखने को मिले। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आई थिंक ऐसा क्वेश्चन पूछा था लास्टली सेशन के अंदर मैंने बता दिया था कि इंद्रधनुष जो मिशन इंद्रधनुष होता है उसके रिगार्डेड उसका स्टार्टिंग डेट पूछा था, लेकिन ऐसा क्वेश्चन नहीं था। फिर किसी कैंडिडेट ने, दूसरे कैंडिडेट ने मुझे कहा कि इससे रिगार्डेड मुझे कमेंट भी मिला कि सर इसके रिगार्डिंग डेट नहीं पूछा था, इसके रिगार्डेड ऐसा पूछा था कि कौन सा वैक्सीन या कौन सी डिजीज है जो कि मिशन, मिशन इंद्रधनुष के अंदर इंक्लूड नहीं की जाती। यहाँ पर which disease not include in mission Indradhanush, mission Indradhanush के अंदर कौन सी डिजीज इंक्लूड नहीं की जाती, ऐसा क्वेश्चन पूछा था और उसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा वो होगा पीसीवी, न्यूमोकोकल वैक्सीन, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये इंद्रधनुष के अंदर इन्वॉल्व नहीं की जाती है, इंक्लूड नहीं की जाती है। तो फिर क्या की जाती है उसके अंदर डीपीटी यानी कि डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनस ये इंक्लूड की जाती है। उसके अलावा पोलियोमाइलाइटिस इंक्लूड की जाती है, उसके अलावा ट्यूबरकुलोसिस इंक्लूड की जाती है, उसके अलावा मीजल्स इंक्लूड किया जाता है, मेनिंजाइटिस इंक्लूड किया जाता है और हेपेटाइटिस बी इंक्लूड किया जाता है। लेकिन पीसीवी यानी न्यूमोकोकल वैक्सीन इंक्लूड नहीं किया जाता है। और आई थिंक अब ये क्वेश्चन बिल्कुल एज इट इज ऐसा कि ऐसा ही आया था और उम्मीद है आपने सही किया होगा, उम्मीद है इस क्वेश्चन का सही आंसर आपने किया होगा और अगर इसका सही किया है तो काफ़ी अच्छा स्कोरिंग आपका होने वाला है। चलिए बढ़ते हैं आगे, चलिए बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था एनीमिया से रिगार्डेड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था एनीमिया से रिगार्डेड और आई थिंक आप सबको पता होगा एनीमिया से रिगार्डेड, क्योंकि आरबीसी की नंबरिंग क्या होती है, आरबीसी की नंबरिंग गिरने लगती है sir, decrease number of RBC that known as anaemia. किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए जिसने भी एग्जाम दिया है। अगर ये क्वेश्चन भी आपका गलत है तो फिर क्या सही किया आपने। तो का, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और सिंपल सा क्वेश्चन था कि आरबीसी का नंबर गिर रहे हैं तो क्या होंगे, एनीमिया होंगे। लेकिन काफ़ी सारे काफ़ी सारे कैंडिडेट इसको पॉलीसाइथेमिया भी कहकर आए होंगे। और पॉलीसाइथेमिया आपको बताया जाए तो इंक्रीज नंबर ऑफ आरबीसी होता है, जो कि गलत है। यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर इसका एनीमिया, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था iron dextran given by route. Iron dextran जो होता है वो किस रूट से दिया जाता है? आयरन एडमिनिस्ट्रेशन की बात की गई थी और आई थिंक आपको पता होगा, आई थिंक आपको पता होगा ये क्वेश्चन मैंने कम्युनिटी सेक्शन के अंदर पुट किया हुआ है या अपने फेसबुक पेज पर पुट किया हुआ है और इसका बिल्कुल जो करेक्ट आंसर है कौन सा रूट होता है, तो वो I am root होता है। कौन सा रूट होता है? I am root होता है और उसके अंदर भी जेड ट्रैक मेथड यूज करते हैं, जेड, जेड ट्रैक मेथड यूज करते हैं, याद रखें। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आई थिंक आपका सही हुआ होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन के रिगार्डेड डिस्कस करते हैं और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। मैंने कहा था आपको ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से जो टाइम ड्यूरेशन के अंदर हाइट इंक्रीज होती है, वेट इंक्रीज होता है, उनसे 100% क्वेश्चन देखने को मिलेगा और आई थिंक आप करके आए होंगे और आई थिंक आप पढ़ के गए होंगे तो बिल्कुल सही करके आए होंगे। क्वेश्चन पूछा था कि बर्थ वेट, एक बेबी है, एक बेबी है उसका बर्थ हुआ है, उसका वेट क्वाड्रिपल यानी 4 टाइम कब होगा? आप सबको नॉर्मली पता होगा कि एक 3 केजी एक आइडियली अपन मान लेते हैं, एक आइडियली अपन माने कि एट बर्थ, एट बर्थ जो बेबी का वेट होता है वो 3 केजी अपन मान लेते हैं, तो ये 4 गुना कब होगा? कितना? क्वाड्रिपल, क्वाड्रिपल मतलब 4 गुना कब होगा? तो 4 गुना कब हो जाता है ये? 2 साल के अंदर, 2 ईयर के अंदर ये 4 टाइम हो जाता है, क्वाड्रिपल हो जाता है। आई थिंक आपका सही आंसर होगा, सही आंसर होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 2 ईयर के अंदर बर्थ वेट क्वाड्रिपल हो जाता है। बर्थ वेट क्या हो जाता है? क्वाड्रिपल हो जाता है। और आप सबको पता होगा अभी तक इससे क्वेश्चन आते थे, डबल कब होता है, ट्रिपल कब होता है, लेकिन क्वाड्रिपल नहीं होता है। और यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया है कि क्वाड्रिपल कब होता है और ऑलमोस्ट सभी का राइट होगा। आई थिंक आपको सही से करके आऊँगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो भी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से ही पूछा था और क्वेश्चन पूछा था कि बर्थ वेट से जो हाइट है वो डबल कब हो जाती है। बर्थ वेट किसी बेबी ने बर्थ लिया है, बर्थ हुआ है और बर्थ होने के बाद कितने टाइम पीरियड में उसकी जो हाइट है, उसकी जो हाइट है वो डबल हो जाएगी, ऐसा क्वेश्चन आपसे किया गया था और उम्मीद है आप सही करके आए होंगे। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है वो है 4 ईयर। 4 ईयर के अंदर जो हाइट होती है, 4 ईयर के अंदर जो हाइट होती है वो क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। आपको याद हो तो वन ईयर के अंदर, वन ईयर के अंदर यह फिफ्टी परसेंट बढ़ती है, जितनी, जितनी उसकी हाइट है उसका फिफ्टी परसेंट बढ़ती है। उसके बाद फोर ईयर के अंदर ये कितनी हो जाती हैं, डबल हो जाती हैं। फोर ईयर के अंदर कितनी हो जाती हैं, डबल हो जाती हैं। और अगर अपन ट्रिपल की बात करें तो ये थर्टीन ईयर के अंदर ट्रिपल हो जाती है। आई थिंक आपको याद होगा, और याद होगा तो बिल्कुल सही होगा, और ये क्वेश्चन आपका सही है तो काफ़ी अच्छा स्कोरिंग आपने किया होगा और आपका सिलेक्शन भी जरूर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था ब्रेस्ट फीडिंग के रिगार्डेड, लेकिन वीडियो को अभी लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, दबा के लाइक कीजिएगा, और शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक ये सेशन पहुंचे, सभी तक ये वीडियो पहुंचे और सभी अपने आंसर, अपने क्वेश्चन चेक कर सके और अपना सिलेक्शन श्योर समझ सके। चलिए बढ़ते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को और पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके से कंटिन्यूसली आपको वीडियो अवेलेबल मिलती रहे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था exclusive breast feeding up to कितने टाइम तक एक एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग प्रोवाइड की जाती है। सिंपल सा क्वेश्चन था, वन लाइनर क्वेश्चन था और पीडियाट्रिक से ये क्वेश्चन था और आई थिंक आप सबको पता होगा। जनरली ये क्वेश्चन काफी बार मैंने आपको बताया था, सिक्स मंथ होता है, ठीक है, यानी अप टू सिक्स मंथ तक, अप टू सिक्स मंथ तक बेबी को एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करवानी चाहिए, यानी अप टू सिक्स मंथ कम से कम ये मान के चलिए छः महीने तक तो बेबी को क्या करवाना चाहिए, ब्रेस्ट फीडिंग करवाना चाहिए। आई थिंक आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, काफी अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा था, most common type of episiotomy, most common type of episiotomy, और नॉर्मली और सबको पता होगा जैसे एपिजियोटोमी करते हैं जिसको मीडियोलेटरल एपिजियोटोमी कहते हैं। आई थिंक सबको याद होगा most common type of episiotomy that is mediolateral episiotomy, जिसको जैसे एपिजियोटोमी भी कहते हैं। आई थिंक सही आंसर होगा, आई थिंक आप सही कर कर आए होंगे और ये सही करके आए तो बिल्कुल सिलेक्शन भी होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था वही ब्रेस्ट फीडिंग से रिगार्डेड, जो कि कॉम्प्लीमेंट्री फूड कब स्टार्ट कर देना चाहिए। कॉम्प्लीमेंट्री फूड यानी सप्लीमेंट्री जो फूड स्टार्ट करते हैं अपन फीडिंग के साथ, ब्रेस्ट फीडिंग के साथ सप्लीमेंट्री फूड आप दे देते हैं। ऐसा नहीं है ब्रेस्ट फीडिंग, ब्रेस्ट फीडिंग को बंद करवा दिया जाता है, ब्रेस्ट फीडिंग को बंद करवा दिया जाता है, नहीं, ब्रेस्ट फीडिंग चालू है। ब्रेस्ट फीडिंग को अप टू सिक्स मंथ तक, अप टू सिक्स मंथ तक करवाया जाता है, एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग मानी जाती है। लेकिन उसके साथ ही अगर, अगर मदर चाहे तो उसके साथ एलिमेंट्री या सप्लीमेंट्री फीडिंग्स भी स्टार्ट करवा सकती हैं। वो कब से स्टार्ट करवा करवा सकती हैं, वो याद रखें फोर टू सिक्स मंथ स्टार्ट करवा सकती है, यानी फोर मंथ के बाद वो स्टार्ट करवा सकती हैं कॉम्प्लीमेंट्री फूड या सप्लीमेंट्री फीडिंग प्रोवाइड करवा सकती है। आई थिंक आपको यहाँ तक समझ में आया होगा और यहाँ तक सारे क्वेश्चन आपके सही होंगे। अगर सारे क्वेश्चन सही हैं तो आपका सिलेक्शन भी श्योर है, क्योंकि ज़्यादा कट ऑफ इसके अंदर रहने नहीं वाली है और ज़्यादा नहीं रहेगी तो आपका सिलेक्शन ऑल ओवर सेम। चलिए बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था लेप्रोस्कोपी से रिगार्डेड प्रोसीजर आपको पढ़ के जाने को बोला था मैंने, जितने भी प्रोसीजर है एटलीस्ट थोड़ा थोड़ा आप देख कर गए होंगे तो हंड्रेड, हंड्रेड वन परसेंट ये सही आंसर आपका होगा। देखिए लेप्रोस्कोपी से क्वेश्चन पूछा था कि लेप्रोस्कोपी के अंदर कौन सी गैस को यूज किया जाता है, कौन सी गैस को भरा जाता है बॉडी के अंदर। तो लेप्रोस्कोपी के अंदर जो गैस यूज की जाती है दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी गैस यूज की जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस यूज की जाती है। आई थिंक आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था सीरीज ऑफ लेबर या cardinal movement of labour. Labour के अंदर जो सीरीज होती हैं यानी engagement, descent, flexion, rotation, internal rotation, extension, restitution, वो किस तरीके की सीरीज होती है वो आपसे पूछी गई थी और इस तरीके से सीरीज थी ये। और आप सबको पता होगा कि नॉर्मल सीरीज तो आपको याद होगा ही सही। देखिए क्या सीरीज थी इसके अंदर। सबसे फर्स्ट वन क्या होता है? सबसे फर्स्ट वन सर इंगेजमेंट होता है। सबसे फर्स्ट वन इंगेजमेंट होता है, देन डिसेंड होता है, देन फ्लेक्शन होता है, देन इंटरनल रोटेशन होता है of head, internal rotation of head, then finally crowning होता है, देन एक्सटेंशन होता है, देन एक्सटेंशन होता है, देन रेस्टिट्यूशन होता है, then finally external rotation of head होता है और फाइनली लेटरल फ्रैक्शन होता है, लेटरल फ्लेक्शन होता है। और इस तरीके से ये कार्डिनल मूवमेंट चलते हैं और इस तरीके से सीरीज ऑफ लेबर होते हैं। आई थिंक सही आंसर आप करके आए होंगे इसके रिगार्डेड जैसा भी क्वेश्चन आपसे पूछा था, बट क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा था कि सीरीज आपसे पूछी गई थी। अब एक्चुअल में ऑप्शन क्या थे, किस तरीके से थे, वो आप सबको पता होगा जिसने भी एग्जाम दिया है, लेकिन यही सीरीज होती है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपका टेम्परेचर मेजरमेंट्स हैं और टेम्परेचर कन्वर्ट से, यानी टेम्परेचर को अपन कन्वर्ट करना था और फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट दोनों शिफ्ट के अंदर ये क्वेश्चन पूछा था कि टेम्परेचर को एक शिफ्ट के अंदर जो फर्स्ट शिफ्ट थी उसके अंदर क्वेश्चन दिया था 38.6 डिग्री सेंटीग्रेड है, उसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना था। ये क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट के अंदर था और सेकंड शिफ्ट के अंदर क्वेश्चन था one one hundred one point two Fahrenheit यानी 101.2 फ़ॉरेनहाइट है, उसको सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना था। दोनों में सेम क्वेश्चन था एज इट इज़. अगर आपको फॉर्मूला याद था तो 100% सही कर कर आए होंगे। देखिए सिंपल से दो फॉर्मूले यहाँ पर यूज किए जा सकते हैं। अगर आपको फ़ॉरेनहाइट में कन्वर्ट करना है, अगर आपको फ़ॉरेनहाइट में कन्वर्ट करना है तो आप सेंटीग्रेड को मल्टीप्लाई करते हैं 1.8 से और उसके अंदर प्लस कर देते हैं 32, उसके अंदर प्लस कर देते हैं 32, तो आपका आंसर आ जाता है। और अगर आपको सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना है फ़ॉरेनहाइट को, तो फ़ॉरेनहाइट में से सेंटी फ़ॉरेनहाइट को सेंटीग्रेड में करना है तो फ़ॉरेनहाइट यानी फ़ॉरेनहाइट जितना भी टेम्परेचर दिया है उसमें से 32 माइनस करना है, 32 माइनस करके उसके अंदर 1.8 को डिवाइड कर देना है, 1.8 को क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, तो आपका आंसर आ जाएगा, सॉरी आपका आंसर आ जाएगा। और आपका आंसर बिल्कुल सही आया होगा जो मैंने आपके यहाँ सामने पुट किया हुआ। 38.6 को आपने कन्वर्ट किया होगा फ़ॉरेनहाइट में तो आपका आंसर आया होगा 101.48, यानी 101.48 आपका आया होगा। और फ़ॉरेनहाइट को सेंटीग्रेड में आपने कन्वर्ट किया होगा तो 38.4 आया होगा। आप करके देख लीजिएगा किस तरीके से होगा, फॉर्मूला यही लगेगा। देखिए सेंटीग्रेड को फ़ॉरेनहाइट में आप कन्वर्ट कर रहे हो तो सेंटीग्रेड कितना है 38.6 मल्टीप्लाई बाय 1.8 प्लस 32। तो देखिए यहाँ पर इनको अगर अपन मल्टीप्लाई करते हैं तो समथिंग 69.2 आता है। और कितना आता है, जस्ट अ मिनट, मल्टीप्लाई अपन कर रहे हैं, सॉरी यहाँ पर अपन मल्टीप्लाई कर रहे हैं six thirty eight point six multiply by one point eight, इसको अपन मल्टीप्लाई करते हैं तो समथिंग आपके पास आता है sixty nine point four eight, sixty nine point four eight plus thirty two, तो 32 आप प्लस करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली आपका आंसर आ जाता है, आपका आंसर आ जाता है 101.48, यानी 101.48 डिग्री फ़ॉरेनहाइट आ जाता है। आई थिंक आपको याद होगा, आई थिंक आपका सही आंसर आया होगा। उसके अलावा अगर, अगर आपको फ़ॉरेनहाइट से सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना था तो फ़ॉरेनहाइट आपका कितना है 101.2 माइनस थर्टी टू माइनस किया और 1.8 को आपने डिवाइड किया। डिवाइड करने के बाद आपका जो आंसर बैठेगा, करेक्टली जो आंसर बैठेगा वो 38.4 डिग्री सेंटीग्रेड बैठेगा। उम्मीद है सही आंसर करके आए होंगे और उम्मीद है दोनों क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में जो जो भी एग्जाम दिए थे उनका सही होगा। ठीक है, तो फॉर्मूला आपको याद रखना था, आंसर आपको वहां पर करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, काफी अच्छा क्वेश्चन था।
कि जो एंटीलेप्टिक मेडिकेशन होती है, एंटीलेप्टिक मेडिसिन जो आपको एपिलेप्सी को, एंटी एपिलेप्टिक जो मेडिसिन होती हैं वो किसके अंदर दी जाती हैं? एपिलेप्सी को मैनेजमेंट के लिए, एपिलेप्सी को ट्रीट करने के लिए दी जाती हैं। ऐसी एंटी एपिलेप्टिक मेडिकेशन कौन सी थी जिसको इंट्रानेजल दिया जाता था, यानी स्प्रे इन फॉर्म में दिया जाता, किसके अंदर दिया जाता था? स्प्रे के अंदर दिया जाता था। तो इसके अंदर कुछ अलग-अलग से ऑप्शन थे और उस ऑप्शन में से जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होता था वो है मीडाजोलम। बिल्कुल करेक्ट आंसर है मीडाजोलम, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि अलग-अलग ऑप्शन थे। अब क्या ऑप्शन थे आई थिंक पूरा कंप्लीटली पता नहीं चल पाया, फिर भी मीडाजोलम उसके अंदर ऑप्शन था और बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसको इंट्रानेजल यानी स्प्रे फॉर्म में यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक आप सबके क्वेश्चन सही होंगे उम्मीद करते हैं ऐसी, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कीजिएगा ताकि कंटिन्यूअसली इसी तरीके से आपको सेशन अवेलेबल होते रहे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपसे क्वेश्चन पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, क्वेश्चन इस तरीके से था आपका S S P E, S S P E, S S P E का फुल फॉर्म क्या है? Sub acute sclerosing pan encephalopathy, complication of which disease, किस डिजीज का कॉम्प्लिकेशन था ये? Sub acute sclerosing pan encephalopathy किस डिजीज का कॉम्प्लिकेशन था? और आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता था मीजल्स। मीजल्स का ये कॉम्प्लिकेशन होता है और उम्मीद है सही कर कर आए होंगे, सही करके आए होंगे। तो मीजल्स का ये कॉम्प्लिकेशन था क्या? S S P E, sub acute sclerosing pan encephalopathy, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, मीजल्स का कॉम्प्लिकेशन होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे किया था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे किया था for placental removal method use except, placenta को रिमूव करने के लिए कौन सा मेथड्स आप यूज करते हैं, कौन सा मेथड आप यूज करते हैं? काफी अच्छा क्वेश्चन था, अलग-अलग से इसके अंदर ऑप्शन थे। ऑप्शन इसके अंदर इस तरीके से थे कि आप मतलब ऑक्सीटोसिन दोगे, देखे कि आप ऑक्सीटोसिन दोगे यानी गिवन ऑक्सीटोसिन, या फिर आप मसाज करोगे, या फिर आप control tract, control cord traction करोगे, कंट्रोल कॉर्ड ट्रैक्शन करोगे, या फिर प्रोस्टाग्लैंडिन ई वन आप दोगे। यहां पर क्वेश्चन पूछा था आपका एक्सेप्ट से, यानी for placental removal methods used except आपसे पूछा था, तो आप ऑक्सीटोसिन दे सकते हैं, मसाज कर सकते हैं, कंट्रोल कॉर्ड ट्रैक्शन कर सकते हैं, लेकिन आप कभी भी प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं देंगे, कभी भी प्रोस्टाग्लैंडिन ई नहीं देंगे। बिल्कुल करेक्ट आंसर था, क्योंकि आपसे एक्सेप्ट यहां पर पूछा था, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका प्रोस्टाग्लैंडिन ई वन। ठीक है, आई थिंक सही होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए फ्रेंड्स, आपके बार-बार कमेंट्स आ रहे हैं कि सर एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताइए, तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको बहुत ही जल्दी बता दी जाएगी, थोड़ा सब्र कीजिएगा, थोड़ा रिलैक्स रहिएगा।
बिल्कुल पेपर एनालाइज होने के बाद आपको एग्जैक्टीज एक्सपेक्टेड बिल्कुल सटीक कट ऑफ बताई जाएगी, डोंट वरी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से यहां से पूछा था, आप देख पा रहे होंगे, IV cannula size for rapid IV transfusion या रैपिड आईवी इन्फ्यूजन। अगर आपको फास्टली और रैपिड आईवी इन्फ्यूजन करवाना है तो कौन से साइज का कैनुला आप यूज करेंगे? और मोस्टली और जनरली आप सबको पता है, थोड़ी देर पहले भी अपन ने बात की थी इसके रिगार्डेड, तो 16 गोज 16 नंबर ग्रे कलर का जो कैनुला है वो आप यूज करेंगे। सबका सही आंसर होगा, सबका सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, स्टार्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, India started COVID nineteen vaccination with Covaxin on. देखिए क्वेश्चन यहां से ये पूछा था कि इंडिया ने वैक्सीनेशन जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन स्टार्ट हुआ था उसके अंदर कोवैक्सीन को कब इंट्रोड्यूस कर दिया था, क्या कोवैक्सीन को कब स्टार्ट कर दिया था? तो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है 16 जनवरी, 16 जनवरी 2021, ठीक है, 16 जनवरी 2021 में इसका स्टार्टिंग हो गया था और कोवैक्सीन स्टार्ट कर दी गई थी इंडिया के अंदर। ऐसा क्वेश्चन था और एग्जैक्ट आपको क्वेश्चन पता हो तो जरूर बताएं, कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली है या इंस्टाग्राम आईडी आपको मैंने दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, काफी अच्छा क्वेश्चन था ये भी। सोडियम का कंसंट्रेशन पूछा था आपका, रिंगर जो लैक्टेड होता है, आरएल यानी रिंगर लैक्टेड होता है, उसके अंदर आपका सोडियम का कंसंट्रेशन पूछा था। किसका कंसंट्रेशन पूछा था? सोडियम का कंसंट्रेशन पूछा था और उसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर था वो था 130 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। क्या था? 130 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। अब इसके अंदर क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन क्या थे? 130 भी हो सकता है और 131 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर भी हो सकता है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग वहां पर जो भी होगा वो था, ठीक है। लेकिन 130 या 131 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर इसका कंसंट्रेशन होता है आरएल के अंदर। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा और आई थिंक आप सही करके आएंगे। चलिए बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे किया गया था, fluid choice in burn patient. Burn patient के अंदर फ्लूइड ऑफ चॉइस होती है, आप सबको पता होगा, आंख बंद करके ही आ गए होंगे, आंख बंद किया होगा और आप सही कर गए होंगे, ठीक है। तो आंख बंद करके भी आप इस क्वेश्चन का सही आंसर बता सकते हैं। Fluid of choice in burn patient that is R L, Ringer lactate fluid of choice होती है बर्न पेशेंट के अंदर। आई थिंक आप सबको याद होगा और सही करके आए होंगे, और सही करके आए तो सिलेक्शन भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, नॉर्मल यूरिन आउटपुट 24 आवर के अंदर एक पर्सन के अंदर नॉर्मल यूरिन आउटपुट कितना होता है। क्वेश्चन आपसे इसी तरीके से पूछा था एज इट इज, और आंसर के अंदर अलग अलग ऑप्शन थे आपके, एट हंड्रेड भी था, टू टू थाउजेंड भी था और फिफ्टीन फिफ्टीन हंड्रेड भी था और three three hundred sorry three thousand, इस तरीके से ऑप्शन थे कुछ इसी तरीके से थे आई थिंक ऑप्शन इसी तरीके से, लेकिन उसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है one hundred sorry one thousand five hundred यानी पंद्रह सौ एम एल, या फिर केजी की अपन बात करें तो वन पॉइंट फाइव के जी, डेढ़ किलो आप देख सकते हैं। और एम एल की अपन बात करें, सॉरी लीटर की अपन बात करें, लीटर की, लीटर की सॉरी केजी में नहीं लीटर की अपन बात करें तो 1.5 लीटर। और यहाँ पर एमएल की बात करें क्योंकि ऑप्शन एमएल में ही थे आई थिंक, तो 1500 यानी 1500 एमएल। और रेंज की अपन बात करें, अगर कंफ्यूजन है, काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि इसके अंदर 3000 सही है, तो वो बिल्कुल सही नहीं है। 2000 भी ऑप्शन भी था आई थिंक, लेकिन वो भी सही नहीं है क्योंकि इसकी रेंज होती है 800 से लेकर 2000 एमएल तक, जिसके अंदर रेंज में यही था 15 एमएल, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आई थिंक सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर आगे एम्स क्या मानता है, ऑप्शन बिल्कुल सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपसे इमेज बेस्ड क्वेश्चन और एनजी ट्यूब, नेजोगैस्ट्रिक जो ट्यूब होती है वो आपसे इमेज दिया हुआ था और वो आपसे पूछा था। आई थिंक सही करके आए होंगे और ऐसी उम्मीद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है इंक्यूबेशन पीरियड से रिगार्डेड। इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, इसका डेफिनेशन आई थिंक ऐसा पूछा था क्वेश्चन, क्योंकि जैसा बताया गया है, देखिए जो क्वेश्चंस आप बता रहे हैं उन्हीं क्वेश्चन के आंसर है, ठीक है। तो इंक्यूबेशन पीरियड पूछा था और इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है आप सबको पता है कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर, एक होस्ट बॉडी के अंदर एंट्री लेता है, यानी entry of the micro organism in the host body and produce pus and produce first clinical feature, first sign and symptom. जो ये पीरियड होता है, यानी किसी भी पेशेंट के अंदर, किसी भी पर्सन के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म से क्या की एंट्री की, एंट्री से लेकर उस पर्सन के अंदर first clinically sign and symptoms देखने को नहीं मिलेगा तब तक का जो ये टाइमिंग पीरियड होता है, यानी एंट्री ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेकर first sign and symptom produce होता है वहां तक का जो टाइम पीरियड होता है, ये टाइम पीरियड ही आपका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। आई थिंक सही करके आए होंगे और जनरल क्वेश्चन है, कॉमनली सबको पता है, ठीक है, लेकिन गलत नहीं करना है। चलिए आगे क्वेश्चन पूछा था आपसे, मैंने कहा था इमरजेंसी ड्रग जरूर पढ़ के जानी है, मैंने कहा था इमरजेंसी जितने भी ड्रग है जरूर पढ़ के जानी है, हंड्रेड परसेंट उससे क्वेश्चन आता है। और आप देख लीजिएगा क्वेश्चन ये आया था, medication use in anaphylactic shock. Anaphylactic shock है किसी पेशेंट को और उसके अंदर आप मेडिकेशन यूज करेंगे तो कौन से मेडिकेशन यूज करेंगे, तो यहाँ पर जो बिल्कुल करेक्ट आंसर थे अलग अलग से इसके अंदर ऑप्शन थे, एड्रेनलिन, एपिनेफ्रिन, इस तरीके से काफ़ी सारे अलग अलग तीन से चार क्वेश्चन जो ऑप्शन रहते हैं वो थे, ठीक है। लेकिन इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर था वो ये था एड्रेनलिन प्लस हाइड्रोकोर्टिसोन। एड्रेनलिन जिसको आप सबको पता है वन रेशियो टेन थाउजेंड के अंदर दिया जाता है, वन रेशियो टेन थाउजेंड के अंदर दिया जाता है। और हाइड्रोकोर्टिसोन एज क्या है, स्टीरोइड है, क्या है, स्टीरोइड है। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाता है, एड्रेनलिन प्लस हाइड्रोकोर्टिसोन, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। आई थिंक यहाँ तक समझ में आएगा। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपका बायो हजार्ड से, यानी जो बायो हजार्ड कलर डस्टबिन होते हैं उनके बाहर जो लोगो बना रहता है बायो हजार्ड का, वो इमेज में आपको दिया था और आपको पहचानना था कि बायो हजार्ड है, ठीक है। तो बायो हजार्ड का इमेज आपसे पूछा था, उम्मीद है आप सबको पता है और उम्मीद है सही करके आए होंगे क्योंकि कॉमन है। और आई थिंक आपने क्लास ली हो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट के रिगार्डेड, तो उसके अंदर मैंने इमेज भी आपको बताया था कि एज इट इज ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था fifth vital sign. Vital sign अलग अलग होते हैं, टी पी आर बी पी, इस तरीके से वाइटल साइन होते हैं। उनमें से फिफ्थ वाइटल साइन कौन सा माना जाता है वो आपसे पूछा था और आई थिंक आप सबको याद होगा, pain is the fifth vital sign. क्या है पेन, क्या है फिफ्थ वाइटल साइन माना जाता है। आई थिंक आपको याद होगा, नहीं याद है तो याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आगे भी कंटिन्यूअसली एग्जाम में। और फ्रेंड्स अगर आपके आपको लगता है कि नहीं मेरा पेपर बिगड़ गया है, नहीं मेरा पेपर खराब हो गया है, तो परेशान नहीं होना है फ्रेंड्स, क्योंकि एक ही एग्जाम नहीं है, लाइफ के अंदर काफ़ी सारे एग्जाम आपको देने होंगे, तो परेशान नहीं होना है। अभी जो जीएमसीएच है चंडीगढ़, उसके अलावा उसका एग्ज़ाम आने वाला है, एम्स पटना का एग्ज़ाम आने वाला है नेक्स्ट मंथ के अंदर, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है नेक्स्ट मंथ और जनवरी के अंदर अभी एग्ज़ाम बाकी हैं तो उनकी तैयारी कीजिएगा, लेकिन ध्यान रहे गैप नहीं होना चाहिए, आपकी स्टडी के अंदर गैप नहीं होना चाहिए। अगर गैप हो गया है कंटिन्यूसली जैसे अभी पढ़ रहे थे वैसे वैसे पढ़ते रहे, आगे काफ़ी सारे एग्जाम है, नेगेटिव नहीं होना है, हमेशा पॉजिटिव बने रहना है और कंटिन्यूसली अपनी स्टडी को बनाए रखना है, क्योंकि आगे भी एग्जाम है, अभी पटना एम्स का एग्जाम आने वाला है, जीएमसीएच का एग्जाम आने वाला है, तो परेशान नहीं होना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो भी करके आए हम अपना बेस्ट दे के आए, बाकी फाइनली रिजल्ट क्या आएगा वो तब की तब देखे जाएंगे, लेकिन अभी आपको नेगेटिव नहीं होना है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन किया गया था कि इन्फेक्टेड कॉटन, और यहाँ पर एक पस ड्रेन, एक ड्रेसिंग भी है, यानी बैंडेज थी, ड्रेसिंग है, पस फॉर्मिंग या पस से पस से रिगार्डेड कुछ ऐसा क्वेश्चन था, और वो ड्रेसिंग है उसको आप किस कलर कोड के अंडर क्या करेंगे, डिस्कार्ड करेंगे। तो राइट आंसर था इसका येलो कलर। और ऐसे ही आपको प्लेसेंटा से रिगार्डेड क्वेश्चन था कि प्लेसेंटा है, प्लेसेंटा है उसको किस कलर कोड के अंदर डिस्कार्ड करेंगे, तो उसको भी किस कलर कोड के अंदर डिस्कार्ड करेंगे, येलो कलर कोड के अंदर डिस्कार्ड करेंगे। क्योंकि मैंने कहा था कि जितने भी एनाटॉमिकल वेस्ट होते हैं, जितने भी एनाटॉमिकल वेस्ट होते हैं वो कहाँ जाते हैं, येलो इन कलर डस्टबिन के अंदर जाते हैं, येलो डस्टबिन के अंदर जाते हैं। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर था प्लेसेंटा का भी येलो डस्टबिन, और पस फॉर्मिंग जो ड्रेसिंग है वो भी, और इन्फेक्टेड कॉटन है वो भी येलो कलर डस्टबिन के अंदर जाएगा। और मैंने कहा था बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट से चार से पाँच क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और एज इट इज ऐसे ही आपको मिले थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, COVID nineteen is a disease, COVID nineteen किस टाइप की डिजीज थी। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन अलग अलग, मतलब क्वेश्चन इसी तरीके से था कि कोविड नाइन्टीन जो डिजीज है वो किस टाइप की थी। इसके अंदर ऑप्शन आपको पेंडेमिक मिला होगा, एंडेमिक मिला होगा, अलग अलग से आपको एपिडेमिक मिला होगा और फाइनली पेंडेमिक मिला होगा। इस तरीके से अलग अलग ऑप्शन आपके सामने थे। एंडेमिक था, एपिडेमिक था, पेंडेमिक था, इस तरीके से ऑप्शन थे। तो इस कंडीशन में आप सबको पता है कि कोविड नाइन्टीन वर्ल्ड वार हो गया है, यानी एक तरीके से वर्ल्ड ऑल ओवर वर्ल्ड में फैल चुका था। तो ये जो कंडीशन थी वो पेंडेमिक कंडीशन थी। कौन सी कंडीशन थी? पेंडेमिक कंडीशन थी। बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जो भी पेंडेमिक लगाकर आए हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही आंसर है, हंड्रेड परसेंट सही आंसर है। उम्मीद है यहाँ तक के क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे, यहाँ तक के सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे और उम्मीद है यहाँ तक के जो क्वेश्चन हैं वो आप सही करके आए होंगे, ऐसी उम्मीद करते हैं। और इसी उम्मीद के साथ आगे सेशन को कंटिन्यू करते हैं और बाकी क्वेश्चन अपन सोल्व करते हैं। लेकिन वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर नहीं किया तो शेयर कीजिएगा, दबाकर शेयर करना है ताकि सभी तक सेशन पहुंचे, सभी तक आंसर की पहुंचे, ताकि सभी अच्छी तरीके से अपना पेपर मिला सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था smallest diameter, smallest diameter of female pelvis. Female pelvis एक गायनेकोलॉजिकल पेल्विस होती है, गायनेकोलॉजिकल पेल्विस मानी जाती है फीमेल पेल्विस। उसके अंदर जो स्मॉलेस्ट डायामीटर होता है वो कौन सा होता है? Smallest diameter of female pelvis. और इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल करेक्ट आंसर था वो था inter spinous diameter. Inter spinous diameter जो कि 10.5 सेंटीमीटर का होता है। कितना होता है? 10.5 सेंटीमीटर का होता है generally inter spinous diameter. I think आप सही करके आऊंगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Smallest diameter of female pelvis that is inter spinous diameter. ठीक, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपको बैंडेज। बैंडेज यहाँ पर आपको एंकल बैंडेज पूछा था और एक क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा था, आई थिंक मुझे याद नहीं आ रहा, अभी आ जाएगा, अभी मैंने मेंशन किया है। तो एंकल बैंडेज आपसे पूछा था, ankle bandage sorry joint bandage भी आपसे पूछा था। क्या जॉइंट बैंडेज, जॉइंट टाइप का जो बैंडेज होता है वो क्या होता है और एंकल टाइप का बैंडेज होता है वो क्या होता है, किस टाइप का बैंडेज होता है। तो दोनों का जो आंसर था आपके वो फिगर ऑफ एट होता है। दोनों ही शिफ्ट में इससे रिगार्डेड क्वेश्चन आया था, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट के अंदर। तो एंकल बैंडेज जो कि आई थिंक मॉर्निंग शिफ्ट के अंदर आया था, जो भी एट फिगर में जो बैंडेज होती है, फिगर ऑफ एट में जो बैंडेज होती है वो होती है, और एक जॉइंट टाइप का, जॉइंट टाइप का बैंडेज होता है वो भी वो सेकंड शिफ्ट में आया था आई थिंक, यानी इवनिंग शिफ्ट में आया था, उसके अंदर भी जो बिल्कुल करेक्ट आंसर था वो यही था, फिगर ऑफ एट बिल्कुल करेक्ट आंसर था। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, ब्लेड दी थी, और आई थिंक आप सबको याद हो तो आप देख सकते हैं कम्युनिटी सेक्शन के अंदर मैंने अलग-अलग टाइप की ब्लेड है जो कि इमेज पुट किया था, और अगर आप वो देख के गए तो बिल्कुल सही आंसर आपका होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो 11 नंबर की ब्लेड आपको शो किया हुआ था, वो आपको पहचानना था और आई थिंक आप सब पहचान गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था copper T thirty, copper T three eighty, तीन सौ अस्सी A, copper T three eighty A का टाइम पीरियड आपसे पूछा था, कॉपर टी तीन सौ अस्सी ए का टाइम पीरियड आपसे पूछा था। और बेसिकली सबको याद होगा यार, सबको याद होगा 10 ईयर होता है, सबको याद होगा। और ये क्वेश्चन तो पता नहीं कितनी बार रिपीट हुआ है, पता नहीं कितनी बार रिपीट हुआ है, हर एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन देखने को मिला था, चाहे वो सी एस ओ एग्जाम हो, चाहे वो स्टाफ नर्स एग्जाम हो, चाहे वो एम्स का एग्जाम हो, कहीं का भी एग्जाम हो, ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होता है। तो याद रखें 10 ईयर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और आई थिंक ये फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों के अंदर भी रिपीट हुआ था, ऐसा मुझे देखने को मिला है कि कैंडिडेट का जो रेस्पॉन्स है, कैंडिडेट से जो फीडबैक लिया गया है, उनमें दोनों के अंदर ये क्वेश्चन देखने को मिला था। आई थिंक बाकी आया था या नहीं आया था वो तो आप लोगों को ही पता है कि कौन सा क्वेश्चन आया था, कौन सा क्वेश्चन नहीं आता। लेकिन जो क्वेश्चन आप बता रहे हैं, जो फीडबैक आप दे रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर बताए जा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, काफी अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन था which fluid, which IV fluid move the fluid from cell to extra cellular, यानी सिंपल सी लैंग्वेज है, लैंग्वेज है सेल के अंदर से यानी इंट्रासेलुलर को, इंट्रासेलुलर फ्लूइड को एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर शिफ्ट करवा रहा है, तो वो कौन सा फ्लूइड होता है, कौन सा फ्लूइड ऐसा करवाता है, सॉरी कौन सा फ्लूइड ऐसा करवाता है। तो आई थिंक आप सबको याद होगा, आई थिंक आप सबको याद होगा वो फ्लूइड होता है हाइपरटोनिक फ्लूइड। हाइपरटोनिक फ्लूइड होता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। ठीक है, जैसा भी क्वेश्चन आया था, लेकिन इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है वो यही है, हाइपरटोनिक फ्लूइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था ऑन्कोलॉजी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था ऑन्कोलॉजी से, और मैंने कहा था ऑन्कोलॉजी पढ़कर जाए, चार से पांच क्वेश्चन वहां से आपको देखने को मिलेंगे और आई थिंक देखने को मिले हैं। चलिए बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा था पेप स्मीयर जो टेस्ट है वो किससे रिगार्डेड है। पेप स्मीयर टेस्ट है एसोसिएटेड विद किससे रिगार्डेड है, तो आप डायरेक्टली चले जाते हैं। पेप स्मीयर का क्वेश्चन पता नहीं कितनी बार मैंने आपको करवाया था। तो पेप स्मीयर जो कि सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड है, किससे रिगार्डेड है? सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड है। और सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड एक क्वेश्चन और पूछा था जो कि अपन अभी डिस्कस करेंगे थोड़ी देर से। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं कि कोविड नाइन्टीन पेशेंट है, आपके पास कोविड नाइन्टीन पेशेंट है और उसके जो भी यूज में लिए हुए क्लॉथ है उनको किससे आप क्लीन करेंगे। कोविड नाइन्टीन पेशेंट के जो भी क्लॉथ वगैरह है, जो भी उसके पास मटेरियल्स थे, उनको किससे आप सैनिटाइज करेंगे, किससे आप क्लीनिंग करेंगे, तो डायरेक्टली आपका आंसर चला जाता है सोडियम हाइपोक्लोराइड। काफ़ी बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, काफ़ी बार क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन पूछा है, ये सी एच ओ एग्जाम हो, नर्सिंग ऑफिसर एग्जाम हो, कहीं का भी एग्जाम हो, ऐसा क्वेश्चन जनरली देखने को मिल रहा है। सोडियम हाइपोक्लोराइड इसका करेक्ट आंसर होता है। आई थिंक सही करके आए होंगे। चलिए बढ़ते हैं, और कोविड नाइन्टीन काफ़ी ज़बरदस्त टॉपिक रहा है NORCET 2021 के रिगार्डेड, काफ़ी सारे क्वेश्चन इसके अंदर से आए हैं और as it is simple simple से क्वेश्चन आए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था कि आप एक राइल्स ट्यूब डाल रहे हैं किसी पेशेंट के अंदर, राइल्स ट्यूब आप प्लेसमेंट करवा रहे हैं, राइल्स ट्यूब आप डाल रहे हैं किसी पेशेंट के अंदर, अब वो करेक्टली और कंफर्मली राइल्स ट्यूब बिल्कुल प्लेसमेंट हो गई है, एक बेस्ट प्लेसमेंट उसका हो गया है, तो उसका कंफर्मेशन आप कैसे करेंगे? उसका कंफर्मेशन कैसे करेंगे कि आपने जो भी राइल्स ट्यूब डाली है वो बिल्कुल सही तरीके से सही जगह जाकर प्लेसमेंट हो गई है, उसका कंफर्मेशन कैसे करेंगे? तो आई थिंक आप सही करके आए होंगे, एक्सरे कर लेंगे, एक्सरे से आपको विजिबल हो जाएगी आपकी राइल्स ट्यूब। तो एक्सरे बेस्ट और कंफर्मेटरी टेस्ट माना जाता है एक प्लेसमेंट ऑफ राइल्स ट्यूब का। आई थिंक सही करके आए होंगे और आई थिंक आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और दबाकर लाइक करते रहिए ताकि क्लास सब तक पहुंचे, सब इन क्लासेस का बेनिफिट ले सके और सभी को बेनिफिट ले सके और सभी सिलेक्शन ले सके। और आई थिंक आप सब ये सारे क्वेश्चन सही करके आएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी ऑन्कोलॉजी से रिगार्डेड क्वेश्चन था। तो HPV human papilloma virus vaccine used in which the following disease, अलग अलग सी डिजीज यहाँ पर दी हुई थी और आपसे पूछा था ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीन, ये वैक्सीन किससे रिगार्डेड दी जाती है? तो आप सबको पता है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो है वो सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड होता है और अगर उसके रिगार्डेड वैक्सीन अपन दे रहे हैं तो किसके रिगार्डेड देंगे? सर्वाइकल कैंसर के रिगार्डेड देंगे। तो पेप स्मीयर और सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड हैं और ह्यूमन पेपिलोमा वायरस हैं तब भी कैंसर, सर्वाइकल कैंसर से रिगार्डेड हैं। आई थिंक समझ में आ गया होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के रिगार्डेड आपसे पूछा था, लेकिन वीडियो को लाइक करते रहिए फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन था which pulse check before the CPR unconscious patient. देखिए क्वेश्चन इस तरीके से था, क्वेश्चन एग्जैक्ट क्या था वो तो आपको पता है, लेकिन क्वेश्चन ऐसा ही था कि कोई अनकॉन्शियस पेशेंट आपके पास है, एक अनकॉन्शियस पेशेंट आपके पास है और उसके अंदर आप सीपीआर देने वाले, उसके अंदर आप रिससिटेशन करने वाले हो, तो आप कौन सी पल्स चेक करोगे, कौन सी पल्स क्या करोगे, चेक करोगे, क्या करने वाले हो, सीपीआर करने वाले हो, पेशेंट कौन सा है, अनकॉन्शियस पेशेंट है, कौन सी पल्स आप चेक करोगे, डायरेक्टली आपका आंसर चला जाता है सर हम उसकी कैरोटिड पल्स चेक करेंगे। कौन सी पल्स चेक करेंगे, कैरोटिड पल्स चेक करेंगे। हंड्रेड परसेंट सही आंसर है फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट, और उम्मीद है सब सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, रीनल फेलियर से रिगार्डेड दो से तीन क्वेश्चन पूछे थे और फर्स्ट शिफ्ट के अंदर भी ऐसा क्वेश्चन था, सेकंड में भी आई थिंक पूछा गया था, वो अभी बता दिया जाएगा आपको, टाइम से टाइम आपको जो आंसर की प्रोवाइड की जा रही है उसमें आपको पता चल जाएगा। और कोशिश करेंगे ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चन को कवर करने की, क्योंकि ऑलमोस्ट काफ़ी सारे क्वेश्चंस कंटिन्यूसली आपको प्रोवाइड करते जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन था रीनल फेलियर के अंदर जो डाइट, यहाँ पर काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि रेस्ट्रिक्शन पूछा था, यानी रेस्ट्रिक्ट डाइट पूछा था या फिर डिक्रीज डाइट पूछा था या फिर कौन सी डाइट नहीं लेना है, अवॉइड डाइट पूछा था या कौन सी डाइट लेना है, ऐसा क्वेश्चन काफ़ी सारे कैंडिडेट कंफ्यूज हो रहे हैं। लेकिन बेसिकली अपन कहें तो रीनल फेलियर की कंडीशन है, क्रोनिक रीनल फेलियर की कंडीशन है, तो उस कंडीशन में प्रोटीन डाइट को क्या किया जाता है, डिक्रीज किया जाता है। प्रोटीन डाइट को डिक्रीज किया जाता है, डाइट के अंदर सोडियम को डिक्रीज किया जाता है, पोटेशियम को डिक्रीज किया जाता है। अब एग्जैक्ट क्या क्वेश्चन था वो आपको पता होगा और उसके अकॉर्डिंग क्या ऑप्शन होना चाहिए वो अभी आपको पता होगा और क्या करेक्ट आंसर होना चाहिए वो मैंने आपको बता दिया है कि प्रोटीन भी कम दिया जाता है, सोडियम और पोटेशियम भी कम दिया जाता है। कब? रीनल फेलियर की कंडीशन में। ठीक है, आई थिंक याद होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, काफी अच्छा क्वेश्चन था ये भी, और इस क्वेश्चन के अंदर पूछा था रीनल फेलियर की कंडीशन है और इस कंडीशन में साइन एंड सिम्टम है, लेकिन एक ऐसा साइन एंड सिम्टम्स था उसके अंदर जो नहीं था, यानी एक्सेप्ट कर से करके आपसे पूछा था। क्या पूछा था? एक्सेप्ट करके क्वेश्चन आपसे पूछा था कि कुछ साइन एंड सिम्टम यहाँ पर शो हो रहे थे जिसके अंदर renal failure sign and symptom माने जाते हैं, यानी रीनल फेल कंडीशन हो जाती है, रीनल फेल हो जाते हैं तो साइन एंड सिम्टम जो शो होते हैं, नीचे जो चार ऑप्शन थे उनमें से एक ऐसा ऑप्शन था जो कि रीनल फेल का साइन एंड सिम्टम्स नहीं होता है, तो वो होता है हाइपोकैलेमिया, क्योंकि ये नहीं होता है। क्या होता है यहाँ पर? हाइपरकैलेमिया होता है। क्या होता है? हाइपरकैलेमिया साइन एंड सिम्टम होता है।
क्या नहीं होता है? हाइपो नहीं होता है। हाइपर हो सकता है लेकिन हाइपो नहीं होता है। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है इसका हाइपोकैलेमिया, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन के रिगार्डेड डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था best method to assess the malnutrition in adult. देखिए अडल्ट की बात की जा रही है, यहाँ पर क्वेश्चन था कि best method to assess malnutrition, malnutrition को असिस्ट करने के लिए बेस्ट मेथड कौन सा है? ध्यान रहे एडल्ट पूछा था और काफी सारे कैंडिडेट इसी वजह से गलत करके आए हैं, क्योंकि उनके माइंड में ये थिंकिंग है कि हम तुरंत क्वेश्चन का आंसर देंगे, लेकिन तुरंत नहीं देना है। मैंने कहा था कि क्वेश्चन को रिपीटेडली एक बार समझ नहीं आता, दो बार पढ़े, तीन बार पढ़े, क्योंकि जो आप सोच रहे हैं ना वो ऑप्शन जरूर होगा। क्वेश्चन के रिगार्डेड जो आपके माइंड में थिंकिंग है, जो आप सोच रहे हैं ना, वो क्वेश्चन का ऑप्शन जरूर होगा और आप तुरंत उस ऑप्शन को टिक करके आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो क्वेश्चन को सही से पढ़ना है, ऑप्शन को सही से समझना है, फिर आंसर देना है। अगर ऐसे आप क्वेश्चन का आंसर करके आए हैं तो बिल्कुल सही आंसर करके आएंगे, और जल्दीबाजी में आप हड़बड़ी में क्वेश्चन का आंसर करके आए तो बिल्कुल गलत करके आए होंगे, ऐसा मैं मानता हूं और ऐसा किया भी है काफ़ी सारे कैंडिडेट ने। चलिए क्वेश्चन था best method to assess the malnutrition, malnutrition को असिस्ट करने के लिए बेस्ट मेथड कौन सा है? यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन इस तरीके से थे, एक तो स्किन फोल्ड और दूसरा मिड अपर आर्म सरकमफ्रेंस, लेकिन काफी ज्यादा कैंडिडेट आंसर चूज किए हैं second mid upper arm circumference, mid upper arm circumference ये चूज करके आए हैं, लेकिन गलत है, क्योंकि क्वेश्चन में आपसे अडल्ट के बारे में पूछा था और अडल्ट के अंदर याद रखें स्किन फोल्ड बेस्ट मेथड माना जाता है, स्किन फोल्ड बेस्ट मेथड माना जाता है अडल्ट के अंदर। तो skin fold in adult best method है, और अगर इन्फेंट की बात की जाए तो फिर mid upper arm circumference, circumference बिल्कुल सही आंसर था, लेकिन आपसे अडल्ट का पूछा था तो स्किन फोल्ड बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, I think यहां तक आपको समझ में आ गया होगा और सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, एक चाइल्ड है, एक चिल्ड्रन आपके पास आता है, मतलब अपनी फैमिली के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ एक चिल्ड्रन है आपके पास आता है, उसको मॉडरेट टाइप का डिहाइड्रेशन है। क्या है? मॉडरेट टाइप का डिहाइड्रेशन है, तो उसका ट्रीटमेंट आप क्या करेंगे, क्या देंगे, कौन सा सॉल्यूशन आप उसको देंगे? यहाँ पर कुछ ऑप्शन थे, एग्जैक्टली क्या ऑप्शन थे, लेकिन अब इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर माना जाएगा वो नॉर्मल सलाइन, क्योंकि ये आइसोटोनिक सॉल्यूशन होता है और ये बेसिकली आप दे सकते हैं। ठीक है, तो नॉर्मल सलाइन बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका हो जाता है। ठीक है, तो I think यहाँ तक यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छी तरीके से ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे और आप सही भी करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, वो क्वेश्चन पूछा गया था बीएमआई ग्रेडिंग अंडर वेट। देखिए यहाँ पर बीएमआई, बीएमआई के बारे में आपने काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ा होगा। अलग अलग रेंज इसकी होती है, इसकी ग्रेडिंग अलग अलग होती है। तो यहाँ पर अंडर वेट, एक तो नॉर्मल वेट आपसे पूछा जाता है, नॉर्मल वेट आपसे पूछा जाता है, उसके अलावा अंडर वेट पूछा जाता है, ओवर वेट पूछा जा सकता है और ओबेसिटी आपसे पूछा जा सकता है। लेकिन यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा था अंडर वेट के रिगार्डेड, और अंडर वेट के रिगार्डेड इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर था लेस देन 18.5। अगर बीएमआई, अगर बीएमआई 18.5 से कम है तो वो पेशेंट कैसा होगा, अंडर वेट में होगा। अगर बीएमआई 30 से ज़्यादा है तो पेशेंट को ओबेसिटी होगा। अगर बीएमआई 25 25 से ज़्यादा है तो पेशेंट को ओवरवेट होगा। तो फिर नॉर्मल क्या होगा सर? नॉर्मल होगा 18.6 से लेकर 24.9 समथिंग ये होता है, एक नॉर्मल रेंज मानी जाती है। ठीक है, अगर 25 से ज़्यादा बढ़ जाता है तो ओवरवेट में चला जाता है, 18.5 से कम चला जाता है तो वो अंडरवेट में चला जाता है, और 30 से ज़्यादा चला जाता है तो ओबेसिटी में चला जाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, जो कि ऑलमोस्ट सही करके आए होंगे। बाकी कुछ क्वेश्चन हैं, कुछ कैंडिडेट हैं जो इसको गलत भी करके आए हैं कंफ्यूज्ड होकर। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन था, डायरेक्टली टीटेनी से आपसे पूछा क्वेश्चन पूछा था कि अगर आप किसी पेशेंट के अंदर ब्लड ट्रांसफ्यूजन करवा रहे हैं, आप किसी पेशेंट के अंदर ब्लड ट्रांसफ्यूजन करवा रहे हैं और उसके अंदर टीटेनी हो रहा है, उसके अंदर क्या हो रहा है, टीटेनी हो रहा है, तो टीटेनी इंडिकेट करता है, किसको इंडिकेट करता है? डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा था, आप सबको याद होगा, टीटेनी इंडिकेट करता है हाइपोकैल्सीमिया को, हाइपोकैल्सीमिया को इंडिकेट करता है टीटेनी। तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर रहे हैं आप किसी पेशेंट को, अगर उसको टीटेनी हो जाता है तो डायरेक्टली आपका आंसर जाता है कि उसको हाइपोकैल्सीमिया हो गया है। क्या हो गया है? हाइपोकैल्सीमिया हो गया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। I think सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था यहाँ पर कि फ्लूइड ओवरलोड हो गया है, किसी पेशेंट के अंदर आप फ्लूइड एडमिनिस्टर कर रहे हैं, किसी पेशेंट के अंदर आप क्या कर रहे हैं, फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, और फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेशन करते टाइमिंग में अगर फ्लूइड ओवरलोड हो गया है, फ्लूइड ओवरलोड हो गया है तो उस कंडीशन में साइन क्या देखने को मिलेगा, तो जुगुलार जो वेन होती हैं उसमें डिस्टेंशन देखने को मिलेगा, जुगुलार वेन के अंदर डिस्टेंशन देखने को मिलेगा। लेकिन अगर क्वेश्चन इस तरीके से आता ये कि अगर फ्लूइड डेफिशिएंट हो गया है, फ्लूइड डेफिशिएंसी हो रही है, तो फिर कौन सा साइन देखने को मिलेगा, तो फिर आप सबको याद होना चाहिए थ्रेडी पल्स देखने को मिलती हैं। क्या थ्रेडी पल्स देखने को मिलती हैं। लेकिन क्वेश्चन आपसे ओवरलोड पर पूछा गया था, तो ओवरलोड में जुगुलार वेन डिस्टेंशन होगा और यही बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका होगा। आई थिंक सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने था, एक बार पढ़िए क्वेश्चन का, और आई थिंक ऐसा ही क्वेश्चन था, आप देख लीजिएगा एक बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से था, बताते हैं क्या क्वेश्चन था और उम्मीद है सही करके आए होंगे। All of the following condition used contraceptive methods except, यहाँ पर एक्सेप्ट पूछा था कि कुछ कंडीशंस आपको दी हुई थी यहाँ ऑप्शन के अंदर कि फॉलोइंग जो कंडीशन है उनके अंदर कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज करते हैं, लेकिन एक ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज नहीं कर पाते हैं, तो वो कौन सी कंडीशन होती है, तो वो कंडीशन थी अनएक्सप्लेन्ड वेजाइनल ब्लीडिंग। बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर था अनएक्सप्लेन्ड वेजाइनल ब्लीडिंग। अगर वेजाइनल ब्लीडिंग है और पता नहीं है, एक्सप्लेन नहीं किया जा रहा है, तो उस कंडीशन में आप कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज नहीं करेंगे। अगर मदर एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग ले रही हैं, चलिए एक्सेप्ट यहाँ पर पूछा था, ठीक है ना, तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाता है, अनएक्सप्लेन्ड ब्लीडिंग, अनएक्सप्लेन्ड ब्लीडिंग, और कौन सी ब्लीडिंग, वेजाइनल ब्लीडिंग, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है इसका, ठीक है। आई थिंक बिल्कुल सही करके आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था जेपी ड्रेनेज से रिगार्डेड इमेज बेस्ड क्वेश्चन था, जेपी ड्रेनेज का, यानी जैक्सन पेरोट जो ड्रेनेज सिस्टम होता है उसके रिगार्डेड आपको इमेज पूछा था और आई थिंक आप सही करके आए होंगे। उसके अलावा आपसे क्वेश्चन किया गया था, उसके अलावा आपसे क्वेश्चन किया गया था लेरिंजियल मास्क एयरवे LMA, और आई थिंक आपको याद हो तो मैंने बताया था इसके रिगार्डेड, और इससे रिगार्डेड भी आपसे इमेज बेस्ड क्वेश्चन पूछा था जो आप सही करके आए होंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था डंपा, डंपा का टाइम पीरियड आपसे पूछा था, जो एक टाइप का कॉन्ट्रासेप्टिव्स माना है, और डंपा DMPA इसका टाइम पीरियड आपसे पूछा था, और आई थिंक सही करके आए होंगे, थ्री मंथ इसका टाइम पीरियड होता है। डंपा का जो टाइम पीरियड होता है वो थ्री मंथ होता है, बिल्कुल सही आंसर है। और आई थिंक आप सबको याद हो तो ये सेकंड शिफ्ट के अंदर क्वेश्चन आया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
डंपा से ही दूसरा क्वेश्चन और पूछा था, डंपा को अदर नेम से जाना जाता है, यानी डंपा को और कौन से नाम से जाना जाता है, डंपा का other name, Dampa also known as Antara के नाम से जाना जाता है। डंपा को किस नाम से जाना जाता है? अंतरा के नाम से जाना जाता है, आप सबको याद होगा, ठीक है। तो डंपा का टाइम पीरियड आपसे पूछा गया था, कितने टाइम पीरियड होता है डंपा का, डी एम पी ए का टाइम, टाइम पीरियड कितना होता है वो आपसे पूछा था। उसके अलावा डंपा का अदर नेम आपसे पूछा था कि डंपा का अदर नेम क्या होता है, तो वो होता है अंतरा। आई थिंक आपको याद है और सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेकंड शिफ्ट में भी इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा था कॉपर टी से रिगार्डेड, उसका टाइम पीरियड आपसे पूछा था, तो उसका आंसर भी क्या होगा, टेन ईयर होगा। क्या होगा इसका आंसर भी टेन ईयर होगा। आई थिंक आपको याद है। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, मैंने कहा था कि ये मॉर्निंग शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट दोनों क्वेश्चन, दोनों के अंदर ही ये क्वेश्चन पूछा था। Bandage of jaundice, zone sorry joint के लिए, जॉइंट के लिए अगर बैंडेज लेते हैं तो किस टाइप की बैंडेज लेते हैं, तो वो फिगर ऑफ एट टाइप की बैंडेज लेते हैं। और फर्स्ट शिफ्ट के अंदर ये एंकल बैंडेज के रूप में पूछा था, वहाँ पर भी, वहाँ पर भी इसका राइट आंसर क्या था, फिगर ऑफ एट बिल्कुल करेक्ट आंसर था। फिगर ऑफ एट बिल्कुल करेक्ट आंसर था, ठीक है। आई थिंक याद हो गया होगा और आई थिंक सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है best method of infection prevention. Infection prevention का बेस्ट मेथड कौन सा है? और अभी कोविड नाइन्टीन चल रहा है, कोविड नाइन्टीन की बातें चल रही हैं, तो आपको याद होगा hand washing is the best method, hand sanitizer is the best method, hand washing is the best method for the prevention of infection. सबका राइट आंसर है, सबका राइट आंसर है, सभी राइट आंसर इसको करके आएंगे। तो hand washing is the best method माना जाता है इन्फेक्शन प्रिवेंशन के रिगार्डेड। आई थिंक आप सही करके आएंगे, आई थिंक बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था एसेप्टो सिरिंज से रिगार्डेड, इमेज बेस्ड क्वेश्चन था। एक एसेप्टो सिरिंज होती है, आप सबने देखा होगा, अगर फिर भी आपको कंफ्यूज है तो गूगल पे आप सर्च कीजिएगा एसेप्टो सिरिंज, आपको इमेज शो हो जाएगा। और इमेज शो होने के बाद आप देखिए क्या यही इमेज आपसे एग्जाम में पूछा था, क्या यही इमेज आपके पेपर में था। अगर यही था तो बिल्कुल सही था, हम सही करके आए एसेप्टो सीरीज। इसका पर्पज आई थिंक ऐसा क्वेश्चन था, क्वेश्चन किस तरीके से था, लेकिन एसेप्टो सिरिंज आपसे पूछा गया था। और ये बेसिकली जो पर्पज में काम में लिया जाता है, इरिगेशन के लिए काम में लिया जाता है, और मोस्टली जो ब्लैडर इरिगेशन किया जाता है उसके अंदर इसको काम में लिया जाता है एसेप्टो सिरिंज का। आई थिंक आपको याद होगा, आई थिंक सही करके आए होंगे, और सही करके आए तो बिल्कुल सिलेक्शन भी होगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था के एम सी Purpose KMC, KMC क्या होता है? कंगारू मदर केयर, आप सबको याद होगा कम, कंग, kangaroo mother care. After delivery, after delivery baby को केएमसी प्रोवाइड किया जाता है। अगर एलबीडब्ल्यू बेबी है तब भी करवाया जा सकता है, नॉर्मल बेबी है तब भी करवाया जाता है। केएमसी क्या होता है? कंगारू मदर केयर। हमने कंगारू का तो डायग्राम देखा ही होगा, बस वैसी ही केयर होती है। तो डायरेक्टली इसका पर्पज अपन देखें तो इसका पर्पज होता है हाइपोथर्मिया से प्रिवेंटन, हाइपोथर्मिया से क्या करना, प्रिवेंट करना, प्रिवेंशन ऑफ हाइपोथर्मिया, बिल्कुल राइट आंसर है। केएमसी का पर्पज होता है to prevent the hypothermia. I think आपको याद होगा और आई थिंक आपको सही से करके आए होंगे। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था ईसीजी। ईसीजी के रिगार्डेड एक इमेज दिया था, ईसीजी के रिगार्डिंग आई थिंक इमेज दिया था, इमेज बेस्ड क्वेश्चन था। और उस इमेज बेस्ड क्वेश्चन के अंदर क्या था? वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन था। क्या था? वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन था और आप सबको याद होगा, ठीक है। क्या था उसके अंदर? वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन था। जो भी इमेज था आप देखिएगा एक बार गूगल पे सर्च कर लीजिएगा वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, क्या वही इमेज आपको दिखाया गया था, क्या वही इमेज आपको दिखाया गया था एग्जाम में? अगर वही इमेज था तो बिल्कुल करेक्ट आंसर था वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, जिसके अंदर सीपीआर की नीड हो जाती है, सीपीआर देना पड़ता है, पेशेंट को रिसक्सिटेशन करना पड़ता है, क्योंकि और कोई चारा भी नहीं वहां पर होता है। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा और यहाँ तक आपने जो भी क्वेश्चन किए हैं वो सही करके आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था टाइम ड्यूरेशन ऑफ पीपीएच, जो पोस्टपार्टम हेमरेज होता है, पोस्टपार्टम हेमरेज होता है उसका टाइम ड्यूरेशन आपसे पूछा था, टाइम पीरियड आपसे पूछा था। अब आई थिंक यहाँ पर काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि टाइम पीरियड पूछा था, लेकिन सेकेंडरी पीपीएच जो होता है, सेकेंडरी पीपीएच जो होता है वो हमसे क्वेश्चन में पूछा था। तो मैं दोनों का ही बताऊंगा, जो क्वेश्चन पूछा था उसके अकॉर्डिंग आप राइट मान लीजिएगा। देखिए अगर पीपीएच है, पोस्टपार्टम हेमरेज है, अगर डिलीवरी के 24 आवर के अंदर पीपीएच हो रहा है, डिलीवरी के यानी बर्थ के 24 आवर के अंदर पीपीएच हो रहा है, that PPH is primary PPH, primary postpartum haemorrhage, ठीक है। यानी डिलीवरी के विद इन 24 आवर पीपीएच हो रहा है, हेमरेज हो रहा है, तो वो क्या होगी? प्राइमरी पीपीएच होगा, यानी कि primary type of postpartum haemorrhage होगा। अगर 24 आवर से लेकर 24 आवर से लेकर 6 वीक तक अगर है तो वो सेकेंडरी पीपीएच होगा। तो सिंपल सी लैंग्वेज है, सिंपल सी बात है कि अगर विद इन, विद इन 24 आवर पीपीएच हो रहा है तो कौन सा प्राइम, कौन सा पीपीएच होगा? प्राइमरी पीपीएच होगा। याद रखिए अगर 24 आवर से लेकर 6 वीक तक हो रहा है तो वो सेकेंडरी पीपीएच होगा। अब क्वेश्चन क्या था, सेकेंडरी था या प्राइमरी था, वो आप देख लीजिएगा क्या क्वेश्चन एज इट इज आया था। और मोस्ट ऑफ दी जो क्वेश्चन बार बार बताया गया है वो सेकेंडरी से रिगार्डेड था आई थिंक।
आई थिंक सेकेंडरी से रिगार्डेड था और सेकेंडरी के रिगार्डेड आपका जो आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए 24 आवर से लेकर 6 वीक, बिल्कुल करेक्ट आंसर होना चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं, यहाँ तक उम्मीद है सही करके आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था टोकोलाइटिक एजेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था टोकोलाइटिक एजेंट और वो होता है मैग्नीशियम सल्फेट। बिल्कुल करेक्ट आंसर है, कुछ सोचने की ही बात नहीं है, डायरेक्टली आपने आंसर लगा दिया होगा टोकोलाइटिक एजेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था थायराइड थायराइड रिट्रैक्टर, जो थायराइड ग्लैंड के अंदर ऑपरेशन या सर्जिकली प्रोसीजर करने के लिए काम में लिया जाता है, थायराइडेक्टमी जो करवाते हैं उसके लिए काम में लिया जाता है थायराइड रिट्रैक्टर, जिसका इमेज आपके सामने शो किया था। थायराइड रिट्रैक्टर का इमेज आपके सामने शो किया था, गूगल पे सर्च करके देखेंगे थायराइड रिट्रैक्टर क्या होता है, क्या वही इमेज आपको एग्जाम में दिया था। अगर वही इमेज आपने एग्जाम में दिया था, वही इमेज आपको एग्जाम में देखने को मिला था, बिल्कुल करेक्ट आंसर है थायराइड रिट्रैक्टर। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने था, वो भी इमेज बेस्ड क्वेश्चन था और इमेज बेस्ड क्वेश्चन के अंदर आपको स्केल्पल ब्लेडर जो होती है, स्केल्पल ब्लेडर सॉरी ब्लेड जो होती है, यहाँ पर आपने देखा होगा इस तरीके से एक ब्लेड होल्डर होता है, एक तरीके से जो आपकी सर्जिकल ब्लेड होती है वो इस तरीके से एक ब्लेड होल्डर होता है। यही शायद आई थिंक आपको एग्जाम में पूछा था और इसी को बीपी हैंडल भी कहते हैं या फिर स्केल्पल ब्लेड भी कहते हैं, जो कि कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर करते हैं तो यहाँ से इसको पेन लाइक पेन के जैसे पकड़ के इंसिजन लगाया जाता है। यही है और यही इमेज आई थिंक आपसे पूछा था, स्कैल्पल ब्लेड या हैंडल आपसे पूछा था, बीपी हैंडल इसको कहा जाता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा था और आई थिंक सही करके आए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था सेकेंड स्टेज ऑफ लेबर के रिगार्डेड। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका सेकंड स्टेज ऑफ लेबर के रिगार्डेड और सेकंड स्टेज ऑफ लेबर के रिगार्डेड कब से स्टार्ट हो जाती है सेकंड स्टेज, तो आप सबको पता होगा फर्स्ट स्टेज जो होती है लेबर की, तीनों स्टेजेज मैंने कहा था एग्जाम से पहले कि लेबर जरूर पढ़ के जाए, दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, बिल्कुल मिले हैं मैनेजमेंट के रिगार्ड, लेबर का मैनेजमेंट किस तरीके से करना है और क्या क्या स्टेजेज होती है वो पूछा है, यानी लेबर पूरा चार से पांच क्वेश्चन मोस्टली देखने को मिला है। चलिए सेकंड स्टेज ऑफ लेबर की बात करें तो आप सबको पता होगा फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर के अंदर डायलेशन होता है। फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर के अंदर क्या होता है, डायलेशन होता है। मोस्टली ये मान के चलते हैं कि 10 सेंटीमीटर जो डायलेशन होता है, फोर फिंगर डायलेशन हो जाता है, कंप्लीटली हो जाता है। उसके बाद सेकंड स्टेज के अंदर क्या होता है, सेकंड स्टेज के अंदर डायलेशन होने के बाद यानी 10 सेंटीमीटर डायलेशन होने के बाद क्या होता है, बेबी बर्थ होता है। तो मोस्टली अपन कह सकते हैं कि जो क्या होता है मोस्टली क्या कह सकते हैं कि सेकंड स्टेज के अंदर क्या होता है, बेबी बर्थ होता है। थर्ड स्टेज के अंदर अपन देखें तो प्लेसेंटा का रिमूवल होता है। प्लेसेंटा का क्या होता है, रिमूवल होता है। तो बेसिकली नॉर्मल से अपन इसे कह सकते हैं फर्स्ट स्टेज के, फर्स्ट स्टेज के अंदर डायलेशन होता है सर्विक्स का, सेकंड स्टेज के अंदर बेबी का बर्थ होता है, थर्ड स्टेज के अंदर क्या होता है, प्लेसेंटा का रिमूवल होता है। ये बेसिकली नॉर्मल जानकारी है, वो सब आपको पता होगी। तो आपसे क्वेश्चन यहाँ पर किया गया था सेकंड स्टेज ऑफ लेबर के रिगार्डेड, और सेकंड स्टेज ऑफ लेबर के रिगार्डेड मैंने बताया टेन सेंटीमीटर जब डायलेशन हो गया है, यानी सर्विक्स फुली डायलेट हो गई है, वहां से लेकर आपके बेबी बर्थ तक की जो प्रोसेस होती है, बेबी बर्थ तक का जो स्टेज होता है वो क्या होता है, सेकंड स्टेज ऑफ लेबर होता है। आई थिंक आपको याद है, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के रिगार्डेड डिस्कस करते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट भी one M L oxytocin ampoule contain oxytocin. ए जो आपने देखा होगा एक एम एल का जो एम्पुल आता है, एक एम एल का जो एम्पुल आता है उसके अंदर ऑक्सीटोसिन कितना होता है, कितना यूनिट ऑक्सीटोसिन होता है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा था कि एक, एक एम एल का ऑक्सीटोसिन एम्पुल आपके पास है तो उसके अंदर कितना यूनिट ऑक्सीटोसिन होगा, तो उसके अंदर टेन यूनिट ऑक्सीटोसिन होता है। कितना होता है, टेन यूनिट ऑक्सीटोसिन होता है। उम्मीद है आप सही करके आओगे और उम्मीद है सारे क्वेश्चन आपके सही होंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स जो क्वेश्चन अभी तक हमने डिस्कस किए हैं वो सारे क्वेश्चन आपके सही होंगे, और अगर सही हैं तो सिलेक्शन बिल्कुल श्योर है। और यहाँ तक के इतने क्वेश्चन हमने सोल्व किए हैं, रिमेनिंग क्वेश्चन है अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही जल्दी मैं आपको बताऊंगा। अगर आपने एग्जाम दिया है, चाहे फर्स्ट शिफ्ट में दिया हो चाहे सेकंड शिफ्ट में दिया हो, लेकिन क्वेश्चन जरूर बताएं कि क्या क्वेश्चन आया था, आंसर आपको बताया जाएगा बिल्कुल। और ऐसा नहीं है कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चंस थे, बिल्कुल अच्छा पेपर था और ज़्यादा अच्छा भी नहीं था, एक तरीके से एक मॉडरेट लेवल का पेपर था, तो कट ऑफ भी ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, तो कट ऑफ भी बता दी जाएगी आपको, थोड़ा सा, अ, सब्र करिए और G1 Education के साथ इसी तरीके, इसी तरीके से बने रहें। G1 Education आपको सब कुछ प्रोवाइड करेगा, लेकिन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली सभी जानकारी आपको पहुंचे। और साथ ही टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि ये सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दी जाएगी। तो मिलते हैं अपन बहुत ही जल्दी रिमेनिंग क्वेश्चन को लेकर नेक्स्ट सेशन के अंदर। जब तक के लिए बने रहिए G1 Education। Thank you very much for joining this video.